Hello friends, welcome to our channel. आज की वीडियो में हम क्रिया के बारे में बात करने वाले हैं। पिछले videos में हमने विकारी शब्द के चार भेद के बारे में पढ़ा था, जिसमें से संज्ञा की वीडियो मैंने डाली है, सर्वनाम की भी होगी और विशेषण की भी होगी। अब लास्ट हमारा क्रिया है, तो आज हम इसके बारे में जानेंगे कि क्रिया क्या होती है और क्रिया के कितने भेद होते हैं। आइए पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं क्रिया। क्रिया क्या होती है? इस शब्द के द्वारा किसी कार्य के करने या होने का बोध होता है। क्रिया से ही तात्पर्य है कि कार्य का करना या होना। क्रिया मतलब वर्क। इस शब्द के द्वारा किसी कार्य के करने या होने का बोध होता है, जैसे पढ़ना, लिखना, घूमना, टहलना आदि। ये सारी क्या है? ये क्रियाएं हैं जो बालक के द्वारा की जा रही हैं। अब हमारा है धातु। धातु क्या होती है? देखिए, क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। जो क्रिया का मूल रूप होता है वो क्या होता है? धातु कहलाता है। जैसे पढ़, लिख, का, सो, उठ, बैठ आदि। जैसे कि पढ़ो, लिखो, ये सब, उठो, बैठो, ये सब क्या है? इसके मूल रूप है, इसके मूल धातु हैं। अब हमें पता चल जाए गया है कि क्रिया के जो मूल रूप होते हैं वो धातु कहलाते हैं। अब धातु के प्रकार के बारे में देखते हैं। धातु दो प्रकार की होती है, पहला है मूल धातु और दूसरा हमारा है यौगिक धातु। अब देखिए क्रिया के भेद, इसके भी दो भेद होते हैं क्रिया के। पहला हमारा है रचना के आधार पे और दूसरा हमारा है अर्थ के आधार पे। क्रिया के कितने भेद होते हैं? क्वेश्चन अगर पूछता है एग्जाम में कि क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो क्रिया के दो भेद होते हैं। दो भेद में से कौन-कौन से? रचना के आधार पे और अर्थ के आधार पे। अब देखिए हम पहला पॉइंट देखते हैं कि रचना के आधार पर क्रिया के भेद क्या होते हैं। इसके आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं। इसके भी आधार पर देखिए, ये क्रिया के भेद तो दो होते ही हैं। तो अब जो पहला हमारा पॉइंट है रचना के आधार पर, इसके भी हमारे फर्स्ट और सेकंड दो भेद होंगे। पहला है सकर्मक क्रिया और दूसरा है अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया के बारे में देखिए, इस क्रिया के करने या होने में कर्म उपस्थित रहता है। जाहिर बात, सकर्मक का मतलब कि क्रिया हुई है, सकारात्मक पूर्वक हमारी क्रिया हुई है। इस क्रिया के करने या होने में कर्म उपस्थित रहता है या संभावना बनी रहती है, जैसे पढ़ना, लिखना, गाना, खाना पीना, खेलना आदि।
इस क्रिया के भी दो भेद होते हैं। अब देखिए ये हमारा सकर्मक क्रिया है, तो अब इस क्रिया के अंदर भी दो भेद होंगे। पहला फिर से देखते हैं, रचना के आधार पर दो भेद हो गए। अब नहीं, पहले क्रिया के भेद देखिए, क्रिया के दो भेद हुए। अब पहला जो रचना के आधार पर है उसके भी दो भेद पाए गए। अब रचना के आधार पर दो भेद में से एक है सकर्मक क्रिया। अब सकर्मक क्रिया के भी दो पाए भेद पाए गए हैं। इस क्रिया के भी दो भेद होते हैं, एक कर्मक क्रिया और द्विकर्मक क्रिया। एक कर्मक क्रिया देखिए, इस क्रिया में एक कर्म की आवश्यकता होती है, जैसे अध्यापक छात्रों को पढ़ाते हैं। अगर कक्षा में अध्यापक हैं, छात्र तो कई सारे होंगे लेकिन अध्यापक तो एक ही होते हैं। तो क्रिया किसके द्वारा हुई है? एक अध्यापक के द्वारा हुई है, तो ये एक कर्मक क्रिया हो गई। रमेश किताब खरीदता है, अगर वो वे किताब खरीदते हैं तो ये अकर्मक क्रिया हो जाएगी। जैसे सॉरी अकर्मक क्रिया नहीं, बहुत सारे लोगों द्वारा ये एक कर्मक नहीं होगी, तो इसलिए रमेश किताब खरीदता है। रमेश अकेला लड़का है तो क्या है, एक कर्मक क्रिया हो गई। निशा चाय पकाती है, निशा एक अकेली लड़की है तो निशा चाय पकाती है, ये भी एक कर्मक क्रिया हो गई है। अब देखिए द्विकर्मक सकर्मक क्रिया, इसमें दो कर्म की आवश्यकता होती है। जैसे अध्यापक छात्रों को वेद पढ़ाते हैं, अध्यापक छात्रों को वेद पढ़ाते हैं। राधा रमेश को पैसे देती है, इसमें दो दो लोग आ रहे हैं ना। रोशन राकेश को डंडे से पीटता है, इसमें द्विकर्मक क्रिया दिखाई जा रही है। अब है हमारा सेकंड, हमारा अकर्मक क्रिया। रचना के आधार पर क्रिया के दो भेद थे, जिसमें से हमने रचना के आधार पर देख लिया है। अब रचना के आधार पर सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया आप देखने जा रहे हैं। इसमें कर्म की कोई आवश्यकता नहीं होती, जैसे रोना, हंसना, जाना, दौड़ना, कूदना, बैठना, सोना आदि। देखिए सकर्मक क्रिया के दो भेद थे, फिर हमने पढ़ा अकर्मक क्रिया। तो अब अकर्मक क्रिया के भी दो पर दो प्रकार की होती है, जैसे गत्यार्थक अकर्मक और स्थित स्थित स्थित्यार्थक अकर्मक। अब देखिए गत्यार्थक अकर्मक क्या होता है, इसमें गति का बोध होता है। जैसे मछली जल में तैरती है तो मछली के द्वारा गति की जा रही है, मछली जल में तैरती है। चिड़िया आकाश में उड़ती है, चिड़िया क्या कर रही है, एक प्रकार की गति कर रही है। बंदर पेड़ पर कूदता है, ये गति किसके द्वारा की जा रही है, ये बंदर के द्वारा की जा रही है। तो ये गत्यार्थक अकर्मक क्रियाएं हैं।
गाइस, अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। अगर पिछली videos हमारी देखनी है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जाना, मैंने वहाँ मेंशन किया है, उसको देखना। अब सेकंड हमारा है स्थित यार्थक अकर्मक क्रिया। इसमें क्रिया की स्थिरता को का बोध होता है, जैसे कि क्रिया हो रही है, क्रिया की उपस्थिति का बोध होता है। स्थित से ही पता चल रहा है कि स्थित है, क्रिया स्थित हमारी हो रही है। चिड़िया डाल पर बैठी है, ये चिड़िया क्या है? चिड़िया हमारी क्या है? डाल पे बैठी है। ये स्थित यार्थक अकर्मक क्रिया है। रमेश हंसता है तो उसकी हंसी स्थित है। राधिका सोती है, वो भी क्रिया क्या है? स्थित है। तो ये स्थित यार्थक अकर्मक क्रिया कहलाएगी। अब देखिए कुछ मेन नोट मेन पॉइंट जो मैंने नोट्स किए हैं वो आप देख सकते हो। सकर्मक और अकर्मक क्रिया को पहचानने के लिए हम क्रिया शब्द में दो प्रश्न क्या और किससे पूछते हैं। यदि इन प्रश्नों का जवाब मिलता है तो क्रिया सकर्मक और नहीं मिलता है तो क्रिया अकर्मक होती है। जैसे कि हम किसी से दो क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है, अगर इन प्रश्नों का जवाब मिल रहा है हमें तो ये सकर्मक क्रिया हो जाएगी, अगर और अगर हमारे वो आंसर नहीं दे रहे हैं तो वो अकर्मक क्रिया हो जाएगी। यदि अकर्मक क्रिया को प्रेरणार्थक बनाया जाता है तो वह सकर्मक क्रिया हो जाती है। जैसे कि कुछ क्रियाएं ऐसी होती हैं जो देखने में सकर्मक की तरह होती हैं लेकिन वास्तव में वह अकर्मक होती हैं। जैसे देखिए, अब हम बताते हैं कि क्रियाएं जो सकर्मक लगती हैं लेकिन वो होती नहीं है, वो वास्तव में अकर्मक होती हैं। अब देखिए, पानी बरसता है, ये एक अकर्मक क्रिया है, वैज्ञानिक पानी बरसाते हैं। पंखा चलता है, राधा पंखा चलाती है। बूंद बूंद से घड़ा भरता है, रमेश घड़ा भरता है। ये सकर्मक है सारी और ये अकर्मक है। अब देखिए, उसका सिर खुजलाता है, ये एक अकर्मक क्रिया है लेकिन वास्तव में सकर्मक लगती हैं। वह अपना सिर खुजलाता है। रस्सी ऐंठती है, सोनिया रस्सी ऐंठती है, ये सकर्मक क्रिया है और ये अकर्मक क्रिया। इसे आपको समझने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाएगी। अब देखिए, हम बात करते हैं सहायक क्रिया के बारे में। सहायक क्रिया क्या होती है? यह क्रिया मुख्य अर्थ को पूरा करती है। ये क्रिया क्या करती है कि मुख्य अर्थ को पूरा करती है। जैसे मोहन आम खाता है, मोहन आम खाता, अगर हमारा यहाँ पे है नहीं होता तो ये क्या होती, ये क्रिया अधूरी लगती। है लगा के हम क्या किए हैं, ये अपनी क्रिया को पूरी किए हैं। यह क्रिया मुख्य अर्थ को पूरा करती है। मोहन आम खाता है, रमेश घर जा रहा था, ये हमारी पूरी तरीके से कंप्लीट क्रिया है। मोहन जा रहा, कहाँ जा रहा है, ये कंप्लीट वर्ड सेंटेंस नहीं है। रमेश घर ही जा रहा था, तो ये हमारा कंप्लीट सेंटेंस है। तो यही सहायक क्रिया करती है कि हमारे मुख्य अर्थ को पूरा करती है। अब देखिए संयुक्त क्रिया क्या होती है। इसमें दो क्रिया मिलकर एक क्रिया का रूप बना लेती हैं। संयुक्त से ही मैंने पिछली वीडियोज़ में बताया है कि संयुक्त मतलब जुड़ा हुआ। जब दो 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 कोई चीज़, दो चीज़ें इकट्ठे होकर जुड़ के कार्य करती हैं तो वो संयुक्त कहलाती हैं। तो इसमें दो क्रिया मिलकर एक क्रिया का रूप बना लेती हैं, जैसे भाग जाना, उठना बैठना, रूठना जाना, ये हमारी क्या है, संयुक्त क्रियाएं हैं। अब देखिए प्रेरणार्थक क्रिया, इसमें कर्ता कोई कार्य खुद न करके दूसरों को करने के लिए प्रेरित करता है। जैसे कि मुख्य क्रिया हमारी है पढ़ना और प्रेरणार्थक क्रिया है खुद तो पढ़ रहा है लेकिन दूसरों से भी पढ़वाता है और पढ़ा पढ़ाना चाहता है, तो वो क्या है, हमारी प्रेरणार्थक क्रिया हो जाएगी। लिखना, ये लिख रहा है वो दूसरों से भी ये क्रिया करवा सकता है, लिखवाना या लिखाना। उड़ना, खुद उड़े या दूसरों से उड़वाए, उड़वाना या उड़ना। दौड़ना, दौड़वाना या दौड़ाना, ये हमारी मुख्य क्रिया हो गई और ये प्रेरणार्थक क्रिया हो गई। अब देखिए नामधात क्रिया, ये संज्ञा सर्वनाम विशेषण से मिलकर बनते हैं। जैसे बात बतियाना, हाथ हथियाना, ये क्या है, नामधात क्रिया है। ये सर्वनाम विशेषण से मिलकर बनते हैं, बात बतियाना, हाथ हथियाना। अनुकरणात्मक क्रिया, ये देखिए ये ध्वनि के अनुकरण से बनती, जैसे खट खट, खटखट में जब हम ऐसे खटखट करते हैं तो आवाज़ हुई ना, ये क्या है, ये ध्वनि के अनुकरण से बनती है। तो टर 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 टराना, हीन हीन हिन हिनाना। पूर्वकालिक क्रिया, इसमें कर्ता कोई कार्य समाप्त करके, कोई कार्य कर रहा है उसको तुरंत समाप्त करके दूसरा कार्य प्रारंभ कर देता है, तो पहले समाप्त हुई क्रिया को क्या कहते हैं, पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर आप कोई कार्य कर रहे हो तो पहला कार्य आपने तुरंत समाप्त कर लिया, लेकिन दूसरा काम अगर स्टार्ट कर चुके हो तो जो आपका काम खत्म हो चुका है तो वो कौन सी क्रिया कहलाएगी? ये वो पूर्वकालिक क्रिया कहलाएगी। जैसे कि रोशन ने दवा खाई और दवा खाकर सो गई, तो उसका दवा खाना वो क्या है? वो पूर्वकालिक क्रिया हो गया। अब देखिए क्रियार्थक संज्ञा के बारे में देखते हैं। इसमें कोई क्रिया क्रिया के रूप में छोड़कर संज्ञा के रूप में आ जाती है। मतलब कोई क्रिया हो रही है तो उसका रूप छोड़कर वो संज्ञा के रूप में आ जाती है। जैसे लठ मार होली बरज में होती है, दश के लिए मरना, देश के लिए मरना सौभाग्य की बात होती है। मतलब वो मरा भी और उसके लिए वो उसका मरना, देश के लिए मरना सौभाग्य की बात हो गई है। तो यहाँ पर हमारे क्रिया का टॉपिक कंप्लीट होता है। प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। अब नेक्स्ट videos में मिलते हैं, हम वॉच के बारे में बात करते हैं। इसके बारे में हम आपको थोड़ा सा दिखा लेते हैं। वॉच है हमारा काल है, फिर काल के भेद, वर्तमान काल, जितने भी काल के भेद हैं वो सारे हम नेक्स्ट videos में मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, take care, thank you for watching.